एक दिन माधवी अपने घर आती है और चिल्लाती है, बबीता, ओ बबीता, कहाँ मर गई रे, अभी तक खाना नहीं बनाया। इस लड़की का मैं क्या करूं, पूरा दिन मैं काम कर कर आई हूँ और इसने अभी तक खाना तक नहीं बनाया, और घर भी देखो वैसे ही बिखरा है। तभी बबीता की आवाज आती है, आई माँ। इसके बाद अचानक से वहां का ठाकुर अय्यर आ जाता है और कहता है, अरे ओ बुढ़िया, जल्दी से बता मेरा पैसा कब देगी। ये देखकर माधवी कहती है, साहिब आपको कितनी बार कहा है मैं आपका पैसा दे दूंगी, अभी मेरे पास पैसा नहीं है। ठाकुर कहते हैं, लगता है आज तेरे घर का सामान बाहर फेंकना ही पड़ेगा, बाहर गुंडा लोग खड़े हैं, वो आकर तेरा सारा सामान बाहर फेंक जाएंगे, समझी तू। तभी बबीता वहां आ जाती है और कहती है, आप ऐसा नहीं कर सकते, समझे आप, अगर आपने ऐसा किया तो मैं पुलिस को बताऊंगी और आपके पैसे हम दे देंगे। ये देखकर ठाकुर कहता है, ये सुंदरी कौन है? माधवी कहती है, बेटा तू अंदर चली जा। ये देखकर ठाकुर कहता है, बेटा तो तेरी ये बेटी है, इतनी बड़ी कब से हो गई, और हाँ पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं तुझे बहुत सारे पैसे दूंगा, तेरी बेटे के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता है ठाकुर का। ये देखकर माधवी कहती है, कभी नहीं। ठाकुर कहता है, वरना मैं तेरे इस घर को आग लगा दूंगा। ये देखकर बबीता कहती है, ऐसा प्लीज मत कीजिएगा, ये मेरे पिताजी की आखिरी निशानी है, ठीक है मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। ये देखकर माधवी कहती है, बबीता ये तो क्या कह रही है? बबीता कहती है, माँ आप जिंदगी भर मुझे नालायक समझती रही हो, मैं आपके लिए बोझ नहीं बनना चाहती, मैं तैयार हूँ ठाकुर। इसके बाद अय्यर और बबीता की शादी हो जाती है। समय बीतता है। अब अय्यर बबीता पर खूब अत्याचार किया करता था। एक दिन बबीता कहती है, ए जी आज आप लेट क्यों आए हो? ये देखकर अय्यर कहता है, तुझे इससे क्या, मैं लेट आऊं या जल्दी, तू ज्यादा मेरी मैडम बनने की कोशिश मत कर छोकरी, और उसे एक थप्पड़ लगाता है। एक दिन बबीता बाहर सब्जी लेने जाती है, बाहर जेठालाल होता है। ये देखकर जेठालाल कहता है, बबीता तू तू कहाँ गई थी, मैंने तुझे इतना ढूंढा, तू मेरी फियांसे है और तू कहाँ चली गई, और इस घर में तो क्या कर रही है? बबीता कहती है, अब मैं तेरी नहीं रही जेठा, और उसे अपनी सारी कहानी सुनाती है। ये देखकर जेठालाल कहता है, तू चिंता मत कर बबीता, मैं तुझे इस नर्क से आज़ादी दिलाऊंगा, आज रात ही हम शहर भाग चलते हैं। बबीता कहती है, लेकिन अगर इसे पता चल गया तो? ये कहता है, तू चिंता मत कर, इसे नहीं पता चलेगा, और हाँ और हाँ मैं तेरी माँ को भी शहर पहुंचा दूंगा। इसके बाद रात को वो भागने लगते हैं। अय्यर वहां आ जाता है और कहता है, चिड़िया अपने पिंजरे से भागने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो ये बात भूल गई थी कि उसके पर कटे हुए हैं। हा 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 हा। ठाकुर अय्यर को धोखा, अब तुम दोनों नहीं बचोगे। ये देखकर बबीता रोने लग जाती है और कहती है, तू हमें मारना चाहता है ना, मार दे, तू और कर भी क्या सकता है, बुज़दिल, मैं तुझ पर थूकती हूँ, थू। ये देखकर ठाकुर कहता है, तेरी ये हिम्मत, और इसके बाद दोनों को गोली मार देता है। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको आज की हमारी स्टोरी? आज की पहेली ये है, बबीता के फियांसे का क्या नाम था? जल्दी सोचिए और अपना आंसर नीचे कमेंट कर दें। साथ ही अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए।